आसमान में जब तक सितारे रहेंगे हम एक दूसरे के सहारे रहेंगे नस्दिकिया क्या हो दूरिया बस प्यार हे रहेगा दर्मिया रहां में नहीं दूप का हम धन्दी छाया देगा हर दम पवित फिरिष्टा, पवित फिरिष्टा तेरे मेरे मन का अभी फिरिष्टा, तेरे मेरे मन का सुलोजना ताई आई, कैसी है तू? बस ठीकी हूँ सुलोजना ताई, कैसी है आप? अभी काफी ठीक हूँ आप कैसी है? ताई, मेरा हाल तो बस पूछो ही मत ये मानव की बेहन है न? उसको जेलते जेलते मेरी तो कमर ही तूट गई है वो कम थी, कि अब मेरा बेटा भी मानव का भक्त बन का फिर रहा है अच्छा है ना, देर सही सही लेकिन उसे अच्छी संगत तो मिली आई, तो ये सब छोड़, तू मुझे ये पता, तो वो मानव के वो क्या वो दुकान की इनाउग्रेशन में गई थी ना, वहाँ पर क्या हुआ? अरे गई थी ना, काहे की दुकान छोटी सी टप्री थी, इतनी, इतनी छोटी, याने यहां से शुरू होती है और यहीं खतम हो जाती है और तुझे एक बात बताओ, गिन चुनकर 20-25 लोग ही थे, लेकिन किसी को बैठने के लिए जगे ही नहीं थी सारे लोग खड़े थे और उपर से गर्मी के मारे बुरा हाल था क्या करें? मानव जैसे इंसान से और उमीद भी क्या की जा सकती है और तुझे पता है? इनागुरेशन किसके हाथों हुआ था? अब मुझे कहां से पता होगा? अरे गेस ना, तुझे बता ना, क्रेट सविताता ही किसी भी बिसनेस की इससे बुरी शुरुआता और क्या हो सकती है सुलोचना? अरे वाँ भाई वाँ कितना मजा आया, क्या बताऊं तुम्हें? तुम्हें मैंने बहुत मिस्स किया अरे अपने दामान की काम्याभी देखने के लिए तुम्हारा वहाँ होना बहुत जरूरी था मंजू, चलना, मुझे फ्रेश होना है आहा, तुझ चल अंदर में साथ, चल सच कहता हूं सुलोचना, वहाँ लोग मानू की इतनी तारिफ कर रहे थे, पूछो मत कल मानू ने सही माइने में सावित कर दिया, इंसान के हौसले अगर बुलंद होना, तो वो कुछ भी कर सकता है ये सब देखकर मेरी अर्चू और साविता ताई, बहुत खुश हो ही होंगी न हाँ वही हाँ, हारे मानू जैसा संस्खारी लड़का, और हुनहार पती जिसे मिले, वो तो बहुत नसीव आले होते हैं न, उनकी चेरी की खुशी तो देखते ही बन रही थी आप बैठे, मैं पानी लिखा रहे हूँ नहीं नहीं, तुम बैठो, मैं खुद लेता हूँ न, आहो बैठे, चाह, आजा अब है न, तुम मेरी बात सुन, मुझे तुझसे एक बात करनी है अब और क्या सुना रही है तू मुझे, अरे बाहर तेरे ससुने मानव के इतने गुनकान गाये वो कम है क्या आई, आई मुझे तुझसे न, वैशू के बारे में बात करनी है अरे, कल धरमेश और उसकी मा आए थे, आई को देखने के लिए वैशू घर पर ही थी, लेकिन उन दोनों को देखकर खिड़की के पीछे जाकर छुप गई आई, मुझे तो लगा कुछ न कुछ करपड जरूर है मंजू, पिछली बार भी कुछ ऐसा ही हुआ था न, याने वैशाली ने कुछ वर्षा से कहा था कि वो यहाँ है और वो यहाँ नहीं थी हाँ, हुआ था मंजू, अब हमको न, इस बात की तह तक जाना पड़ेगा जरूर कोई न कोई सेंसेशनल चीज हाथ में आ जाएगी हमारे रसे का याथ? क्या बाते चल रही हैं? नहीं, विनोद, ऐसे कुछ खास बात नहीं चल रही है और बात क्या चलेगी? आज तो यहाँ, वहाँ, उपर, नीचे, सब जगे एक ही चर्चा चल रही है मानव ने नया दुकान खोला है, मानव ने नया दुकान खोला है मैं, मैं तो उसी के बारे में मंजू से बात कर रही थी एक्चुली, विनोद, मानव ने याद से सब को बुलाया था सिर्फ तुम्हे और मंजू को इनवाइट नहीं किया था ये बात मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी आखिर, आखिर तुम रिष्टेदार हो उसके तुम्हे ऐसे इग्णोर कैसे कर सकते हैं वो लोग नहीं से हम जा रहे थे तो हमने सुचा आप से बिल्ते बचले आपकी यतर कैसी रही बहुत अच्छी और वर्शा मैंने वहाँ हम सब के लिए दूआ मांगे और देखना वो दूआ ज़रूर काम करेगी ऐसा चमतकार होगा कि तुम्हारी कुछ खुशियों से बढ़ जाएगी प्राकीब प्राकीब, दर्मेश का है, दिखनी ता है दर्मेश तो कब से निकल गया बटा अब तो रात को देर से ही आएगा किसे खास काम से गया है क्या अरे नहीं नहीं बटा, वो क्या है ना कि वैशाली मुंबई में नहीं है ना तो उसने अपने आपको काम में व्यस्त कर लिया सुबर जल्दी जल्दी निकलता है रात को देर से आता है अशाली मुंबई के बार गई, कहां गई है वो तो कुलापूर अपनी सहली के शादी में गई है ना अच्या कुलापूर उसने तुम्हें नहीं पताया नहीं एक्टली वो बोल गई होगी तुम्हें लोग जब श्रीरंपूर से लोटे हो उसे दिन से गई हुई है अब तो दो तीन दिन में वापस भी आ जाएगी अच्या अच्या काकी हमें मालू ही था इस बारे में तो इसलिए आपको किसने बोला धरमेश ने बताया मुझे ओके तुम्हे राएगी ठीकिया तो हम चले हम अच्या अच्या को चाय नाश्ता हो गेर आए नहीं काकी आइंदा जो धरमेश वर्शाली दोनों होंगे न तब आएंगे आराम से हां काकीया थोड़ा सा काम भी है तो फिर कपी आते हैं ठीकिया अच्या थेंक यू आज़ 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 दर्मेश ने अपनी आई से जूट क्यों बोला इसका मतलब साफ है धर्मेश और वैशु के बीच की अन्बन अभी तक खतम नहीं हो और वैशु भी अभी तक घर पर वापस नहीं आई अगर ये बात आई को पता चलेग तो वो टेंशन में आजाएंगी इसलिए धर्मेश ने सब को जान बूच कर छुपाया या लेकिन ये तो हद हो गई ना मतलब ऐसी भी क्या लडाई है हाँ सही है लेकिन अब इस मामले को सुलजाना होगा जल से जल एक काम करते हैं तुम वैशाली से बात करो मैं धर्मेश स ठीक है और जल से जल इस मामले को खतम करते हैं हाँ कमजोर को साला कोई जीने नहीं देता है हाँ बात तो सही है बच्पन से ऐसा है क्या अगर इसे तरह काम चलते रहा ना तो कुछ दिनों में हम कहां से कहां निकल जाएंगे ये तो हो नहीं है दादा आपको पता है सबजि मैं तो कहता हूं मार्कीट में अपना एक ठेला लगा देते हैं कमाई होती रहेगी तेरा तो दिमाग भी चलता है क्या दादा मुझे लागा सिर्फ हाथ पर चलते हैं तेदर मंबई में रहना है तो अपनका हाथ चलाना बहुत जरूरी है यहां कमजोर को साला कोई जीने न सुन कलेक्शन ठीक से करना चालेक्शन हम कहूं है अजीट अरे अज़ित तो यहां राकेश अरे कैसा मज़े में क्या चल रहा है और कहां अजकल ?? या जहां पर पहले था वहीं हूँ आजकल, पूरा दिन ओफिस में, और रात तो तुझे पता है ना, तु सला नहीं सुदरेगा, तुने सुदर कर देख लिया ना, तुझे क्या मिला, वैसे कर के आ रहा है आजकल, कुछ नहीं, छोड़ा मुटा काम चल रहा है, मतलब पैसे पाईसपे देना वागरा पैसे क्या बात कर रहा है और तु भी मज़ा कर रहा है, क्या कर रहां यहां पर नहीं स्थ्ज शर भांनी है कुछ ने पैसे बाद में बाद में वसूल कर लेना चल अटने पेट देख से माणा कर निंने आ ब तुसे में determines मालं से रहात और तुम मन अधा बड़ी सभी कार है गाड़ी तो अच्छी है अच्छे सुन अब ये पैसे मानव को देदे रहां वोलना बाद में फोन करूं का भाई हां तेंशन नहीं देदा परसुली टीक से करना परसुन सम्हल के जाना ज्यादा आमांट है जिनता मत करो मैं हूना बाद में मिलते है खीके देदा अच्छे प्रश्टर सक्राइब ये अधा है अधा था जी किसली आच तुम्हारी वजिस से मजे इत्ती साद ह हुशे मिली अगर तुम्ने नहीं कहा होता कि आई के अध्से उद खाटन कर रहो तो तुम्हां मुझे इतने तसली मिलती हो नाए इतने हुशे नह कितनी ज़्यादा खुश थी और बेटे के लिए कितना ज़्यादा गर्व थाउट के चरफ है आज मानव और आपकी आखों में खुशी के आसू भी देखे मानव अपको पता है मेरी आई हमेशा कहती है कि मुस्कुराहट भले इंसान को जोड़े ना जोड़े लेकिन आसू इंसान को एक दूसरे से हमेशा के लिए जोड़ देते है आज आई, बाबा, आप आप सब की आखों में आसू थे और उन आसू ने एक टूटे हो परिवार को परिसे जोड़ दिया मानव लेकिन कभी-कभी मुझे लगता है कि मेरी वज़े से आपके और आए के बीच में बहुत शरी ने कभी भूल की भी भी बेशा स doorway यह कुछ नही है अज setup अट तुम्हे मुझे प्यार करना सिखाए रिष्टो जिए सही माईने शिखाए और तुम मेरे और आए के बीच में नहीं अँए तुम तुम मेरा हाथ पकरके सही रास्ते पिले जाते हैं। तुम कभी भी ऐसा मच सोच नहीं। मानव हुँ? मुझे टर लगने लगाए किस बत से? अपने हाप से मानव इंसान बहुत अजीब होता है खुश यहां बहुत मुश्किल से आती है लेकिन फिर भी इंसान को अजीब हो जाती है और दुख दुख भर भर कर भी आते है ना? फिर भी इंसान को अजीब होती है और मुझे खुशियों के आदत होगी तो अच्छी बात है, आपशा अच्छी जीज़ों क्या आज़ते हो निचे दादा, यलो आज का कलेक्शन तू क्या करता हो आजा था बार से? वो तो कुछ नहीं दादा है, वो सीटी बजा रहा था वसा अपन क्यो? वो क्या है दादा आजसी पढ़ गदे जात को घर जाते समय ना थोड़ा अकेला हो जाता हूं बहुत डल लगता है इसलिए अपना दिल बहलाने के लिए और भगाने के लिए सीटी बजा लेता हूं लेकिन अभी तो दिन है ना आत की आदात है दादा के दिन में थोड़ी ना जाएगी अब एक बहुत धान से सुन ले अगली बार से सीटी बजाते पर दिखाना तो थपड़ बड़े हैं खीज़के चीज़के अच्छी आदत निये ये तो रहा ये जित्त भी कलेक्शन है एक कल से सीथे भहीनी के आपड़े ना मझे देने के जरुद देने के जरुद छीग लो भहीनी अरे पर अच्छा पर पैसे गिर ले ना और ये तो कान के चापे इससे भी अच्छे सरग तो कर दो कि वैशाली मम्मी जी आप यहां अरे ये बात तो मुझे तुमसे पूछनी चाहिए तो कोलापूर से कब लोटी और घर क्यों नहीं आई शायद धर्मेश ने मेरे बारे में जूट बोला होगा वो मम्मी जी दरसल में कली कोलापूर से वापिस आ गए थी वो क्या हुआ मैं वहां पर रुपने वाली थी लेकिन आई के अस्तमा के अटेक के बारे में पता चला तो मुझसे रहा नहीं गया इसलिए मैंने सोचा मैं आ जाती हूँ मम्मी जी दरसल मुझे घर पर आना चाहिए था लेकिन आई की तब्यत खराब होने की वज़ेसे मैं वहीं पर रुप गए लेकिन मम्मी जी धर्मीश को ये बात पता थी चलो ठीक है कोई बात नहीं है वैसे भी अपनी आई की तब्यत के बारे में ऐसा सुनकर कोई भी लड़की परीशान हो जाएगे ये बात तो मैं समझ सकती हूँ मैंने जब सुलुचन ताई के बारे में सुनाना परेशान हो गई थी मैं उनसे मिलकर ही आई हूँ, अब आई से मिल ली आना, चल, अब घर चल मेरे साथ माँ मैं सोच रही थी कि आई के घर रुख जाओ, जब तक आई के तब बिर ठीक नहीं हो जाती अरे बाबा मैंने कब मना किया तुझे, तो जब तक चाहे अपनी आई के पास रहकर उसकी सेवा कर सकती है लेकिन अभी तो मेरे साथ अपने घर चल ताई वर्षू, वर्षू तू, तू यहाँ वर्षू कहा है ताई वर्षू, वर्षू मार्केट गई होगी, आती होगी, तू बैठ ना, मैंने सेवे याँ बने ही, मैं भी लेकर आती हूँ यह खा के बता कैसे एक मुरूट ताई यह सब क्या है, मतलब, मतलब जब मैंने तुछ से पूछा कि वर्षू कहां पर है, तेरा जवाब होना चाहिए था कि वो आपने घर पर है, लेकिन नहीं, इसका मतलब वो यही पर रह रह रही है, जब्चे हम श्रीरंगपूर से लोटे वो यहां पर क्या कर रही है, क्या नहीं, वाईशू, एसी कोई बता ही, तुने हमेशा हमें हालातों के साथ समझाओता करना सिखा है, रिष्टो को जोडना सिखा है, तो फिर आज क्यों वाईशू को समझा पुजा कर तू उसके घर वापिस नहीं बेज रही है, क्यों उसकी गलत हरकतों को बढ़ावा दे र क्योंकि मैं जानती हूं तो कभी गलत चीज़ों को बढ़ावा नहीं दे सकते हैं, और मैं ये भी जानती हूं कि वाईशू और धरमेश के बीच में जो कुछ भी हुआ है, वो कोई चोटी-मोटी बात नहीं है, जरूर कोई सीरियस प्रॉब्लम है, जो वो तुझे पता सकत लेकिन मुझे और आई को ने, नहीं वाईशू, आसी कोई बात नहीं है, वाईशू ने मुझे कुछ नहीं बताया, वो तो सारी बात मुझे पता चलकर लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं तुझे सच बता दूँगी, लेकिन क्यों ता ये? क्योंकि इसलिए, कि ये आनद के साथ ही शेयर कर सकती. अगर तुझे इतना ही जानने का शौक है, तो तुझ आकर वाईशु से बात कर ले. मुझसे जिदमत कर क्योंकि मैं तुझे कुछ नहीं बताऊगी. ठीक है. ठीक है ताइट. आए जाकर वाईशु से पूछती हुग. आए जाए जाए इतना है. अए जाए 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 पूण कर देखा लेकिन वह नहीं है. तुझे प्ना पर ट्राइक कर रहा है? मानँ उसे कब से पून करी हुदे हैँ लेकिन इसका फोन ही नहीं लग रहा है. बता नहीं क्या होगया? अच्छा, तुम घपरामाता, हम लोग चलिके देखते हैं. हाँ, बाणुद चलिए. अच्छा, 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 परिशाल नग रहे हो, इसको ढूंड रहे होते हैं. बाबा, हम वैशाली को ढूंड रहे हैं. वह दस्मेट कहके निखली थी, अच्छा रही हैं. लेकिन अभी 4 घंटे हो गाया और नहीं आई है. जाचा जाचा के ढोड़ सकते हैं वहाँ नूटा लेके पिल ले रहे हैं अफॉट भी नहीं लग रहा है उसका अरो पाफ यह तो टेंशन वाली बात है चलो हम सब मिल के लुटे है चलो कि अ कि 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 यह कि अव्याद को बार अ. माधुरी का है, इसका मतलब हो यहाँ है इती पर आपका नाम बदाओ धर्मेश जयपुर वाल यह मेरी पत्नी है माधुरी धर्मेश जयपुर वाला मुझ काल झाल यहाँ जयपुर वाला यहाँ है